क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, a TV set is being sold for rupees X, okay, in Delhi. Delhi में एक्स रुपए का कोई एक टीवी सेट बेच दिया जाता है। Dealer went to Chandigarh and bought a TV of twenty percent discount from the price of Delhi के प्राइस से दस बीस परसेंट का डिस्काउंट मिला और छः सौ रुपये ट्रांसपोर्ट में खर्चे हुआ। अब दिल्ली जाएगा तो, सॉरी, chandigarh जाएगा तो खर्चा तो लगेगा ही ना। दस ही sold the set in Delhi X, मतलब कि उतना ही में फिर बेच दिया इसको भी। Chandigarh जाकर टीवी सेट को खरीदा, छः सौ रुपये ट्रांसपोर्ट का खर्चा लगा और उसके बाद फिर भी वो एक्स रुपये में ही बेचा। प्रॉफिट परसेंट इसका रह गया कितना, hundred upon seven percent profit लगा। तो what is the value of X, यहाँ पर हमें वैल्यू ऑफ एक्स निकालना है। देखिए थोड़ा सा हम लोग सतर्क से क्वेश्चंस को बनाएंगे तो आसानी से बन जाएगा। यहाँ पर हम लोग ध्यान देंगे कि जो डिस्काउंट परसेंट है, सबसे पहले डिस्काउंट परसेंट ट्वेंटी परसेंट का क्या होता है, डिस्काउंट होता है। अब दूसरी चीज़, डिस्काउंट कभी भी होता है तो किस पे होता है, एमपी पे होता है। ध्यान देना है, एमपी पे होता है। तो सबसे पहले इसको रेशियो में चेंज करते हैं। इसको रेशियो में चेंज करेंगे तो वन अपॉइंट फाइव होगा। वन अपॉइंट फाइव का मतलब ये जो फाइव यूनिट होगा वो एमपी हो जाएगा। तो फाइव यूनिट एमपी यानी कि इसको हम मान लेते हैं एमपी फाइव एक्स। एक यूनिट क्या है उस पर डिस्काउंट है, यानी एसपी कितना आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हुए चलते हैं और उसके बाद देखते हैं कि ये तो डिस्काउंट पर, डिस्काउंट पर ये मतलब, इसको कितना को मिला होगा, जो भी है, मतलब कि हम लोग कह सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट है, यानी कि कुल एमपी तो फाइव एक्स होगा, लेकिन डिस्काउंट के बाद उसे मिला है फोर एक्स में। ठीक है, दूसरी चीज़ प्रॉफिट का यहाँ पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट कितना है इसके पास, हंड्रेड अपॉन सेवन परसेंट। ये परसेंट को, अ, सबसे पहले रेशियो में चेंज करेंगे तो hundred upon seven into one upon hundred. क्यों, परसेंट की वैल्यू होती है वन अपॉन हंड्रेड। ठीक, तो हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ से हंड्रेड लिख लेंगे, यहाँ से हंड्रेड से hundred cancel, one upon seven, profit one upon seven. अब बताइए कि प्रॉफिट किस पे बेस्ड होता है, सीपी पे, कॉस्ट प्राइस पे, यानी जो नीचे वाला भाग है वो कॉस्ट प्राइस है। तो आप क्या कॉस्ट प्राइस को सेवन वाई मान सकते हैं, बिल्कुल मान सकते हैं। और एक जो यूनिट जो है प्रॉफिट है, यानी प्रॉफिट को वाई मान सकते हैं, यानी कि एक यूनिट प्रॉफिट है। और आप ये भी बोल सकते हैं कि जो सेलिंग प्राइस होगी, एक यूनिट प्रॉफिट के साथ जो सेलिंग प्राइस होगी, एसपी होगा, वो कितना होगा, एट वाई होगा। सेलिंग प्राइस जो होगा वो कितना होगा, एट वाई होगा। लेकिन ध्यान दीजिए कि ये जो एट वाई सेलिंग प्राइस है, इसमें ये छः सौ रुपये, छः सौ रुपये जो है मतलब कि यहाँ पर इंक्लूडेड है। ठीक है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो है इसमें क्या है, इंक्लूडेड है।
ठीक है, ध्यान देना है, इस सेलिंग प्राइस में छः सौ रुपया इंक्लूडेड है, ठीक, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट तो डिस्काउंट हो गया, लेकिन एक्स्ट्रा उसका छः सौ रुपये लगा, तो वो छः सौ रुपये इसमें ऐड करके ही सेल किया है, तभी उसे वाई रुपये का बचत हो रहा है। ठीक है, यानी यहाँ पर जो सेलिंग प्राइस है इसमें ये छः सौ रुपये इंक्लूडेड है, और यहाँ पर जो सेलिंग प्राइस है, यानी जो हम लोग अभी निकाले ये वाला सेलिंग प्राइस, इसमें छः सौ रुपये इंक्लूडेड नहीं है। ध्यान देना दोनों केसेज में। तो यहाँ पर जो सेल करता है यानी दिल्ली में वो एक्स में बेचता है, एक्स में बेचता है यानी कि ये फाइव एक्स जो है वो एक्स के बराबर होगा, ठीक है, मार्क्ड प्राइस के बराबर यही होगा। और यहाँ भी तो बेचता है एक्स में ही, एक्स में ही बेचता है, ये वाला जो बेचता है वो कितना में बेचता है, sold set in Delhi X में ही बेचता है, यानी ये जो सेलिंग प्राइस है, यानी ये जो बेचता है यानी इतना में एट वाई में, ये और ये दोनों आपस में बराबर होगा। समझ में आ रही बात? एक बार फिर से समझेंगे हम लोग। दिल्ली, दिल्ली में एक्स, एक्स रुपए में बेचता है वो, लेकिन जब chandigarh में जाता है तो वही वस्तु, वही मतलब कि जो टीवी सेट है वो बीस प्रतिशत के डिस्काउंट पर मिलता है। अब ट्वेंटी परसेंट के डिस्काउंट पर मिलता है तो कम होकर वो कितना में मिला होगा उसको, यानी कि फोर एक्स में मिला होगा, लेकिन उसका एक्चुअल तो फाइव एक्स प्राइस है, यानी कि मैक्स जो एम पी है मार्केट प्राइस है फाइव एक्स है, जो कि एक्स के बराबर होगा, वही होगा एक्स के बराबर। And then after, and then after यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जो प्रॉफिट परसेंट बन रहा है, यहाँ पर जो प्रॉफिट परसेंट बन रहा है वो बन रहा है hundred upon seven percent profit percent. Profit percent को अगर रेशियो में चेंज कर देंगे तो हमें क्या निकल जाएगा, सीपी भी निकल जाएगा, प्रॉफिट भी निकल जाएगा और एसपी भी निकल जाएगा। ठीक है, यानी कि एसपी जो सेलिंग प्राइस यानी एट वाई में अगर वो बेचता है तो उसको वाई रुपए का फायदा होता है। ठीक है, इतना में बेचता है, और ये जो बेचता है इसको भी बोलते हैं कि वो एक्स रुपए ही है, यानी जो बेचता है वो अमाउंट एक्स ही है, और यहाँ भी जो बेचता है वो भी एक्स ही है, यानी कि ये जो फाइव एक्स है और ये एट वाई है दोनों आपस में बराबर होगा। सिंपल सी बात है, दोनों आपस में बराबर होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि फाइव एक्स और एट वाई को आपस में बराबर कर देंगे, तो y बराबर कितना आ जाएगा, फाइव अपॉन एट एक्स आ जाएगा, y बराबर फाइव अपॉन एट एक्स आ जाएगा। अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर कॉस्ट प्राइस हो गया आपका सेवन वाई, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस हो गया आपका सेवन वाई, यानी कि इतना इसकी कॉस्ट प्राइस हो गई। और यहाँ पर भी ये भी एक, एक, एक तरह से वो खरीदा था तो ये भी कॉस्ट प्राइस है, लेकिन ध्यान दीजिए कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस छः सौ होगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस छः सौ होगा। अब क्यों हो रहा है समझिए बातों को। यहाँ पे जो कॉस्ट प्राइस निकला है इसमें छः सौ रुपये इंक्लूडेड है, यहाँ पर जो 600 निकला है इसमें छः सौ रुपये इंक्लूडेड है, यानी ट्रांसपोर्ट खर्चा इंक्लूडेड है, क्योंकि वो इंक्लूड करने के बाद ही जो परसेंटेज बनता है, प्रॉफिट परसेंट बनता है, इंक्लूड होने के बाद ही प्रॉफिट परसेंट, यानी जो वाई रुपये का प्रॉफिट हुआ है वो छः सौ रुपये इंक्लूड करने के बाद ही हुआ है, यानी इसमें तो छः सौ रुपये इंक्लूड, लेकिन इसमें नहीं है क्योंकि ये तो डायरेक्टली डिस्काउंट हुआ, जितना में खरीदा है वो परचेजिंग प्राइस है, ये तो इसकी परचेजिंग प्राइस है, लेकिन यहाँ पर जब बेचा है तो इसका टोटल कॉस्ट प्राइस के अनुसार होगा, यानी जो भी टोटल खर्च लगा, यानी छः सौ रुपये ट्रांसपोर्ट भी लगा है ना, तो उसको भी तो ऐड करेगा एज ए कॉस्ट प्राइस के तौर पे। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच की डिफरेंस, यानी ये बड़ा है बाई सिक्स हंड्रेड और ये छोटा है, तो आप लिख सकते हो seven Y minus four X is equal to six hundred, ठीक। अब y की वैल्यू आपके पास मिल गया तो वैल्यू को पुट कर सकते हैं, तो seven into five upon eight X minus four X is equal to six hundred, ठीक। ये हो गया सात पाँच पैंतीस, पैंतीस एक्स, और ये हो जाएगा आपका आ, सात पाँच पैंतीस, यहाँ से मल्टीप्लिकेशन हो गया, और ये हो जाएगा आपका आठ चौका बत्तीस एक्स। अब बटे में कितना हो जाएगा, एलसीएम आठ ले लेते हैं, बराबर छः सौ। अब यहाँ से ये डिफरेंस निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन एक्स आ जाएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा थ्री एक्स। यहाँ से डिफरेंस निकालेंगे तो three X is equal to ये हो जाएगा एट इंटू सिक्स हंड्रेड, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा कितने बार में, दो सौ बार में, आठ दूना सोलह, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है। यहाँ दिख रहा है, क्लियर है यहाँ पे। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटीन हंड्रेड। अब जब x की वैल्यू सिक्सटीन हंड्रेड आ जाएगी तो हमसे पूछ रहा है कि ये जो x है यानी इन दिल्ली, उसकी वैल्यू कितनी होगी, तो बताइए कितनी हो जाएगी। मार्क्ड प्राइस पूछ रहे हैं ना, और मार्क्ड प्राइस यानी कि हम लोगों का फाइव एक्स है और x की वैल्यू तो हमें निकल गया, तो M M P is equal to five into sixteen hundred, कितना आ जाएगा टोटल एट्टी थाउजेंड, कितना आ जाएगा eighty thousand. It is the answer, final answer आपकी होगी एट्टी थाउजेंड, यानी कि option number B is the correct answer. Okay, so clear, clear हो गया यहाँ, यहाँ से, ओके बिल्कुल बढ़िया। One second wait, okay.